हेलो फ्रेंड्स हावे यू आई होप यू हड़ अ प्रॉफिटेबल डे तो आए दोस्तों डिसक्रस करते हैं कल जो मैं आपको ट्रेट दी थी उन्होंने आज कैसे परफॉर्म किया कल जो मैं आको पहली ट्रेट दी थी वो थी बैंक निफट एक शॉर्ट की ट्रेट थी इसक आज लिटररी आउट परफॉर्म किया आज नीचे गई है 245 पॉइंट्स डाउन इसके लाबा मैं आपको केसल की ट्रेड दीती इसका बाय मैं आपको ज्यादा लोस से भी उपर इवन हैर लो यहाँ पर आप देख सकते हैं उपर के तरफ एक ब्रेकाउट भी आ गया है ब्रेकाउट के यहाँ पर रीटेस्ट भी होगा प्राइस अपर इसी जोन में कंसॉलिडेट कर रहा है तो इसको हम तब बाय करेंगे जब प्राइस कंसॉलिडेशन से उपर आ जाएगा इसके अंदर जो हमारा बायंग प्राइस होगा वोगा 124.7 अराउंड यहाँ पर इसमें जो टेक प्राफिट होगा 127 और 128 के बीच में अराउंड यहाँ पर इसमें जो स्टॉप लॉस होगा सपोर्ट के नीचे इन स्विंग लोस के नीचे जोगा 119 तो आप देख सकते हैं यह एक लोग है यह higher lower low यह भी उपर है इवन higher low यहां पर देख सकते हैं उपर के टिफे ब्रेक आउट भी आए ब्रेक आउट रही तेस्ट रहे प्राइस अभी इसी जोन में consolidate कर रहा है तो इसको हम तब पाई करेंगे जब प्राइस इस में बार आ इसके अंदर जो हमारा buying price होगा होगा 147.8 अराउंड यहां पे इसमें जो take profit होगा होगा 157 और 158 के बीच में अराउंड यहां पे इसमें जो stop loss होगा होगा support की नीचे in swing lows की नीचे जोगा 139 तो friends यह बहुत ही अच्छी trade आई देखते हैं कल के लिए हमारी next trade कौँसी है मैस्फिन का वनावर चार्ट है इसके अंदर कल जो हम ट्रेट करेंगे वह एक breakout trade है तो इसकी जो first resistance होगा 770 पे उसके बाद जो resistance होगा 802 पे तो यहां पे आप देख सकते हैं इस price में अच्छी कासी correction आ चुकी है यहां पे आप देखेंगे यह एक low है यह higher lower low से भी उपर even higher low अब यह आप देख सकते हैं price consolidate कर रहा है just resistance के नीचे तो इसको हम तब buy करेंगे जब उपर की तब एक breakout आजएगा जो इसकी टेटरस हो डायक्ली बाय कर सकते हैं breakout पे जो conservative टेटरस हो ब्रेक आउट करें retest आपको 770 का अची होगा और retest आप 500 चार्ट में भी देख सकते हैं उसके बाद जो price उपर जाना शुड़ होगा तब आप इसको buy कर सकते हैं इसके अंदर जो buying price होगा होगा 774 around यहां पे इसमें जो take profit होगा 796 और 801 के बीच में around यहां पे इसमें जो stop loss होगा support के नीचे in swing lows के नीचे जोगा 749 तो friends यह भी एक बहुत ही अच्छी trade है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना है और कल during the trading time अगर intraday में कोई trade आती है निफ्टी है बैंक निफ्टी में तो उसको मैं definitely upload कर दूँगा अपने telegram पे मेरे telegram का link description box में और दोस्तों अगर वीडियो वीडियो में तब तगले good bye and take care friends